Hello and welcome back to EduVerse news analysis. दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आपका EduVerse news analysis के अंदर। आप सामने पिक्चर के अंदर देख पा रहे होंगे इंडिया ने एक ऐसी वॉरशिप, एक ऐसी डिस्ट्रॉयर वॉरशिप तैयार कर ली है जो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, जो कि बायोलॉजिकल, केमिकल और वेपन से भी इसको कोई खतरा नहीं है। और ये न्यूक्लियर वेपन के जो रेडिएशन निकलता है वैसे इन्वायरमेंट में भी प्रॉपर अच्छी तरीके से काम कर सकती है और वहाँ पे लड़ाई कर सकती है। तो ये बहुत ही खुशखबरी वाली बात है इंडिया के लिए। हाँ, ऐसा नहीं है कि ये आप कह लीजिए कि न्यूक्लियर डायरेक्टली इसके ऊपर अटैक कर दिया गया तो ये बिल्कुल बच जाएगी, ऐसा नहीं है, बट ऐसे कंडीशन में ये काम कर सकती है, ये आपको पता होना चाहिए। ये सिंपली साम, सामने आप लोग देखिए, the ship can fight in the nuclear, biological, chemical NBC warfare scenario. एक छोटी सी इंफॉर्मेशन है जो आपको याद रखनी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। आईएनएस मुर्मुगांव, मुर्मुगांव आपको याद रखना है इसका नाम, ठीक है। अब आप मुझसे एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि सर ये एक ये डिस्ट्रॉयर वॉरशिप और एक फ्रिगेट में अंतर क्या होता है। ये फ्रिगेट तो हमने पहले सुना था, अब ये डिस्ट्रॉयर वॉरशिप आ गया। हाँ, इसका नाम थोड़ा सा डरावना सा जरूर है, पर इन दोनों में अंतर क्या होता है। फ्रिगेट तो हमने पहले भी सुना हुआ है और डिस्ट्रॉयर जो है ये नया भी आ चुका है, एक डिस्ट्रॉयर पहले भी आ चुका है, एक डिस्ट्रॉयर ये है। जी हाँ, आपको एक तो ये पता होना चाहिए, एक मझगांव डॉक लिमिटेड के द्वारा इसको जो है स्टार्ट किया गया है, तैयार किया गया है। इन दोनों में डिफरेंस मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस हो जाता है, मेन डिफरेंसेस क्या क्या है एक फ्रिगेट और एक डिस्ट्रॉयर शिप के अंदर। Frigate is a small, its weight is around 4000 ton. Frigate का जो वेट होता है 4000 टन के अप्रॉक्सीमेटली होता है। वहीं पे मैं बात करता हूँ डिस्ट्रॉयर शिप की, तो उसका वेट अप्रॉक्सीमेटली 7000 टू 8000 टन के बीच में इसका वेट होता है। जो फ्रिगेट होता है वो कैस लेस मिसाइल को कैरी करता है और डिस्ट्रॉयर शिप बहुत ही ज़्यादा मिसाइल को कैरी करता है। इंफीरियर रडार होता है फ्रिगेट का, लेकिन डिस्ट्रॉयर शिप का जो रडार होता है बहुत ज़्यादा होता है, दुश्मन को ढूंढ ढूंढ के, बहुत दूर से ढूंढ के भी इसमें अटैक कर देता है। हैवी बॉम्बिंग के लिए इसका यूज किया जाता है, यह आपको पता होना चाहिए। साइज के मामले में जैसे हमने देख लिया कि डिस्ट्रॉयर जो है बहुत बड़ा है in comparison to frigate. Destroyer can carry more missile, destroyer can carry a better radar system इसके अंदर होता है। बेटर रडार सिस्टम से क्या होता है कि बहुत दूर तक अगर कोई हमारा दुश्मन है उसे भी ढूंढ के, उसे भी पहचान के उस पर अटैक किया जा सकता है। Destroyer use to heavy bombing, जो कोस्टल एरिया के पास जो हैवी बॉम्बिंग होती है उस पर देखने को मिलता है, इसका यूज काफ़ी ज़्यादा किया जा सकता है। आप यहाँ पे इमेज में देख पा रहे होंगे क्लिप के अंदर, इस तरीके से भी इसके द्वारा किया जा सकता है। बहुत दूर दूर से डिस्ट्रॉयर शिप ये चीज़ कर सकता है, तो ये चीज़ पता होना चाहिए आपको। तो हमने बहुत सारे इंपॉर्टेंट मेन डिफरेंसेस देख लिए हैं कि क्या किस तरीके से ये हैवी बॉम्बिंग करता है कोस्टल के अंदर डिस्ट्रॉयर। तो डिस्ट्रॉयर किस मायने में फ्रिगेट से अंतर है, ये चीज़ आपको यहाँ पे समझ में आ गई होगी। I hope चीज़ें क्लियर हो रही होंगी आपको।
अब मैं आपको थोड़ा सा कंपैरिजन करता हूँ यूएस से। तो यूएस के पास क्या होता है, फ्रिगेट नहीं है यूएस के पास, जी हाँ एक भी फ्रिगेट नहीं है, बट यूएस के पास एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं, है ना। इंडिया की बात करता हूं तो इंडिया का इतना बजट नहीं है, लेकिन इंडिया के पास थर्टीन फ्रिगेट है और डिस्ट्रॉयर शिप जो है इलेवन है टोटल, ये आपको याद रखना है। साथ ही साथ अगर हम चाइना से कंपेयर करते हैं तो चाइना के पास भी, अब चाइना का बजट भी इतना ज़्यादा नहीं है, बट हाँ इंडिया के कंपेरिजन में तो बहुत ज़्यादा है। अगर आप देखेंगे, मैं आपको अभी कंपेरिजन भी कर पाऊंगा। पहले अपन समझते हैं कि इंडिया के पास क्या क्या चीज़ें हैं, है ना। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सीधे सीधे एक राजपूत क्लास का गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है ये, ठीक है। कौन सा है? गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर, जो कि सोवियत यूनियन के समय का था और ये फोर थाउजेंड फाइव थाउजेंड टन से भी जो है लेस से कम है। तो ये तो बहुत पुराना हो चुका, तो इसका तो अब खेल ही खत्म हो चुका है एक तरीके से आप कह सकते हैं। सेकंड क्या है, एक दिल्ली क्लास है, गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है ये ये इसका जो वेट है अप्रॉक्सीमेटली सिक्स थाउजेंड टन से ऊपर है, है ना। तो ये एक बहुत बढ़िया एक ऑप्शन है। सेकंड नंबर फिर कोलकाता क्लास आ जाता है, तो उसे भी आप देख सकते हैं। और स्टार्टिंग में अभी आप देखेंगे ये जो दो हैं, विशाखापट्टनम क्लास, विशाखापट्टनम क्लास के अंदर I N S Visakhapatnam D sixty six जो है एक्टिव है, और रिसेंटली अभी ये जिसकी हम न्यूज़ पढ़ रहे हैं I N S Mormugao, इसको भी आपको पता होना चाहिए। इसका जो वेट है सात हज़ार चार सौ टन, जी हाँ सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड टन से भी इसका वेट ज़्यादा है। इसका रेंज जो है डिस्प्लेसमेंट वेट काफ़ी ज़्यादा है। और इसकी लागत की बात करता हूँ मैं तो पैंतीस हज़ार करोड़, आप सोच लीजिए कितनी बार पैंतीस हज़ार आठ सौ करोड़ अप्रॉक्सीमेटली आप कह सकते हैं फोर पॉइंट फाइव बिलियन डॉलर का इसका जो है खर्चा निकल के आया इन सभी का। तो अगर आप एक की बात करते हैं कि एक का कितना खर्चा है, तो आप ले सकते हैं one point one billion US dollar, that is eight thousand nine hundred and fifty crore rupees पर शिप। इसका जो है आप कह सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली ये नौ हज़ार करोड़ के समथिंग पहुंच जाता है। तो नौ हज़ार करोड़ रुपए, अब नौ हज़ार करोड़ रुपए होगा तो क्या होगा, बहुत सारी फैसिलिटीज़ भी आ जाएंगी। आप जैसे कौन कौन सी फैसिलिटीज़ इसके अंदर है आप देख पा रहे होंगे, दो इसके अंदर एच ए एल ध्रुव है, ठीक है ना, सी किंग एम के फोर्टी टू बी, इसका नाम याद रखना है आपको। फिर चार इसके अंदर क्या है, यहाँ पे देखिए ये जो बराक एट है सरफेस टू एयर मिसाइल है, ये क्या है, डिफेंसिव है, ये डिफेंसिव एयर सिस्टम है, ये आपको पता होना चाहिए। एट क्या है, ये डिफेंसिव, बाहर से कोई अटैक कर रहा है तो डिफेंस कर सके। लेकिन एक अटैकिंग वाला भी है हमारे पास। अटैकिंग वाला कौन सा है, याद रखिए ब्रह्मोस एंटी शिप मिसाइल, ये अटैक करता है, तो ये चीज भी आपको याद रखना है। ये ब्रह्मोस एट सिक्स मिसाइल क्या करता है, अटैकिंग का है। ये दो है हमारे पास, eight cell V L S four sixteen BrahMos anti ship missile. तो इसके बारे में भी आपको चीज़ें पता होना चाहिए, क्योंकि इतना महंगा बन रहा है इसलिए ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैं रिसेंटली बात करता हूँ इंडियन नेवी के पास अभी रिसेंटली में 15 डिस्ट्रॉयर और 43 ब्रिगेड हैं। हमारे पास कितने हैं, 15 डिस्ट्रॉयर और 43 ब्रिगेड। तो ये नाम आपको और ये चीज़ें इतना थोड़ा सा छोटी हल्की हल्की इन्फॉर्मेशन है जो आपको यहाँ पे याद रखनी है। ये आप इमेज भी देख रहे हैं, देख पा रहे होंगे कि बहुत बड़ा क्या होता है, डिस्ट्रॉयर होता है और बहुत मास लेवल पे डिस्ट्रॉय करता है। और इस तरीके से मिसाइल वगैरह छोड़ता है और ले आके किसी भी टारगेटेड जो हमारा रहता है उस पर टारगेट करता है और उसे डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करता है। क्लियर? अब यहाँ पे मैं आपको अगर बता दूं चाइना से कंपेयर करके, तो चाइना का जो डिस्ट्रॉयर शिप है उसका जो डिस्प्लेसमेंट वेट है अप्रॉक्सीमेटली वन थाउजेंड के वन थाउजेंड टन के करीब है। लेकिन वहीं पे चाइना पाकिस्तान की बात करता हूं तो पाकिस्तान के बाद केवल दो डिस्ट्रॉयर शिप हैं और उसका जो डिस्प्लेसमेंट वेट है अप्रॉक्सीमेटली थ्री थाउजेंड टन के अप्रॉक्सीमेटली है। अगर मैं बात करता हूं अगर हमारी पाकिस्तान से भिड़त होती है तो क्या कर सकते हैं हम, जैसे हमने पहले इसका डिस्ट्रॉयर शिप को डिस्ट्रॉय किया था तो अभी भी हम पाकिस्तान के डिस्ट्रॉयर शिप को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, ईजिली उसके डिस्ट्रॉयर शिप को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। लेकिन अब ज़रूरत है हमें जो भी डिस्ट्रॉयर शिप बन रही है वो क्या बन रही है, सी आप या केमिकल वेपन फ्री बन रही हैं, मतलब केमिकल से लड़ने के लिए, बायोलॉजिकल से लड़ने के लिए और न्यूक्लियर से लड़ने के लिए। तो ये आपको याद रखना है, न्यूक्लियर, केमिकल और बायोलॉजिकल, एनसीबी है ना, एनसीबी तीनों ये वर्ड याद रखना है, nuclear, biological and chemical safe, मतलब ऐसी कंडीशन में भी, ऐसे रेडिएशन में भी हमारा जो शिप है वो वर्क कर सके। चलिए आपसे एक क्वेश्चन पूछ लेता हूं, आप बताइए कि रिसेंटली जो इंडिया के अंदर वर्ल्ड कप हुआ था, है ना, कौन सा ब्लाइंड क्रिकेट वर्ल्ड कप, वो किस देश ने जीता है, ये कमेंट सेक्शन के अंदर बताना है आपको। इसका आंसर आपको टेलीग्राम और हमारे इंस्टाग्राम पेज के अंदर मिल जाएगा। तो आपको ये जो है क्वेश्चन का आंसर जरूर से जरूर देना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के हमारे इंपॉर्टेंट न्यूज एनालिसिस को। So today is nineteenth of December 2022 and we are going to discuss the Hindu newspaper analysis. So for today's uh, the important news article, uh, इससे पहले कि हम डिस्कस करें, आप लोगों के लिए एक छोटी सी information. If you want the PDF of this lecture, please go and join the Telegram channel. For joining Telegram channel आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, लिंक दी गई है, वहां से सिंपली आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप इस पेज को फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम के हमारे पेज को EduVerse न्यूज एनालिसिस के नाम से पेज है, जाइए और फटाफट इस पेज को पेज को फॉलो करिए। साथ ही साथ अगर आप चाहते हैं, आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी इंस्टाग्राम आईडी अंडरस्कोर प्रकाश द्विवेदी अंडरस्कोर। यहाँ पे आप मुझसे किसी भी एग्जाम, कोई भी सब्जेक्ट, करियर या फिर कोई भी आपकी पर्सनल क्वेरीज मुझसे पूछ सकते हैं डायरेक्टली मुझे मैसेज करके इंस्टाग्राम के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के हमारे डिस्कशन को विदाउट एनी डिले। आप देख पा रहे होंगे कि एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ आप लोगों के सामने है और एक बहुत मतलब आप देखिए ना, Messi's Argentina on the top of the world. तो यहाँ पे अर्जेंटीना ने मैच जीत लिया है, फीफा वर्ल्ड कप का टाइटल जो है यहाँ पे जीत लिया है। बहुत ही मतलब एक खुशखबरी वाली बात है, आप लोग देख सब देख पा रहे होंगे। अगर आप यहाँ पे समझ समझने की कोशिश करेंगे, ये मैच जो कल का था बहुत ही इंटरेस्टिंग मैच था।
आई होप आप लोगों ने मैच को देखा ही होगा किस तरीके से, अ, जो है, देखिए France जो है हारा है यहाँ पे, नो डाउट हारा है France, लेकिन France जो है हारा है लेकिन ऐसे हारा नहीं है, एक तरीके से उसने अंत तक उसने क्या की, लड़ाई करता रह गया। वही चीज़ आपको भी करना है, अंत तक लड़ना है, अंत तक लड़के जीतना है, है ना। किस तरीके से लास्ट के 4 से 5 मिनट या 6 मिनट के अंदर 2 गोल कर देता है, है ना। फिर, फिर अलग से एक होता है, फिर वहाँ पे 3-3 से टाई हो जाता है शूट आउट में, ठीक है। फिर अलग में फिर एक तरीके से होता है और फिर जो पेनल्टी शूट आउट होता है वहाँ पे जाके फिर ये अर्जेंटीना जीतता है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे याद रखनी है। एक छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन है जो आपको मोटिव-, मोटिवेट करती रहेंगी, जो आपको चीज़ें याद रखनी है। आर्टिकल की ओर मूव करते हैं। Citizenship path to ease for 6 minority group for 3 nation. 6 minority group और 3 नेशन, नाम याद रखने हैं। 6 माइनॉरिटी ग्रुप कौन कौन से हैं? Hindu, Sikhism, Parsi, Christian, Buddhist, Jainism, from Pakistan, Afghanistan and Bangladesh. ये नाम आपको याद रखने हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो जाती है ये आप लोगों के लिए, ये इसलिए आपको नाम जो है याद रखने हैं। क्यों? हिंदू, सिख, पारसी, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट किस नेशन से? पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश। बॉर्डरिंग कंट्रीज नेशन है पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश। ये 3 नेशन आपको याद हो जा-, हो गया। चलो ठीक है। अब क्या हो रहा है कि हमने जैसे देखने को मिला था जब डिवीजन वगैरह हुआ था, तो ये जो देश हैं, इन देश के अंदर जो पॉपुलेशन है ये हिंदू की, सिखिज्म की, पारसी और क्रिश्चियन और बुद्धिस्ट की पॉपुलेशन जो है डिक्लाइन देखने को मिल रही है, है ना। इसलिए एक तरीके से आप कह सकते हैं इस तरीके से आप, जबकि अगर आप देखेंगे कि मुस्लिम की पॉपुलेशन वहाँ पे तेज़ी से बढ़ रही है, लेकिन बाकी अदर रिलीजन की जो पॉपुलेशन है यहाँ पे तेज़ी से घट रही है। तो इस तरीके से आप चीज़ों को याद रख सकते हैं कि ये वो चीज़ें जहाँ पर पॉपुलेशन जिनकी डिक्रीज हो रही है उन्हीं को इंक्लूड किया गया है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे याद रखनी है। चलिए आगे चलते हैं, हम मूव करते हैं और इम्पोर्टेंट न्यूज एनालिसिस के अंदर अपने डोंट रिपेयर बी प्रिपेयर, है ना। तो ये एक छोटी सी कोटेशन है जो आप अपने आंसर राइटिंग में यूज कर सकते हैं। ये, अ, जो है शिव खेरा जी हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, आप सभी को, अ, पता होगा इनके बारे में। और ये जो हैं बहुत अच्छी बुक्स लिखते हैं, मैंने इनकी कई बुक्स पढ़ी हैं, पर्सनली मुझे इन्हें काफ़ी बढ़िया लगते हैं। तो अब एक छोटी सी चीज़ें हैं जो उन्हें मोटिवेशनल चीज़ दी गई, तो जो लोग चाहें वो लोग इसको पढ़ सकते हैं पीडीएफ को डाउनलोड करके। चलिए आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल सेक्शन की ओर मूव करते हैं। And in the editorial section the most important thing which we are going to discuss is related to India's crushing court backlog out of the box reform.
देखिए, ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज और जुडिशरी जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हम पहले भी कई बार डिस्कस कर चुके हैं, बट यहाँ पे क्या है, इस आर्टिकल के अंदर ऐसा क्या है जो हमें डिस्कस करना चाहिए। इस आर्टिकल के अंदर बहुत ही अलग से रिफॉर्म की बात की गई है जो अभी तक हमने नहीं पढ़ा, उस रिफॉर्म को हम पढ़ेंगे। यहाँ पे बताया गया है डी वाई चंद्रचूड़ जो है, चंद्रचूड़ जी यहाँ पे कहते हैं कि डिलेड हो रहा है जस्टिस के अंदर, है ना। Increasing the number of जजेस will not the demolish the perennial problem of pendency of cases. ये कहते हैं कि जो नंबर ऑफ जजेस की अगर आप संख्या बढ़ा दीजिए उससे क्या हो जाएगा, उससे पेंडेंसी ऑफ द केसेस जो हैं वो नहीं घट जाएंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला, क्योंकि आप क्या कर रहे हैं, कॉम्पिटेंट भी तो बनाने की आवश्यकता है। आप ऐसे जजेस को थोड़ी ना ला सकते हैं कि भर सकते हैं, कुछ उठाया और किसी भी जज को उठा के सुप्रीम कोर्ट के अंदर डाल दिया, है ना। कॉम्पिटेंट भी होना चाहिए जज, है ना, ये इसका भी हमें ध्यान रखना होगा। फिर यहाँ पे आप लोगों ने ये बहुत इंपॉर्टेंट कोटेशन है जो सुनी, सुनी होगी और आप इस, इस चीज़ को अपने आंसर राइटिंग के अंदर यूज कर सकते हैं। क्या, justice delayed is justice denied. अगर यहाँ पे लिखा ध्यान से देखिए, justice delayed is justice denied, ये किसने कहा था, ये आपको पता होना चाहिए, विलियम ग्लैडस्टोन ने कहा था, है ना। तो विलियम ग्लैडस्टोन ने कहा था, इस कोटेशन को आप अपने आंसर राइटिंग में यूज कर सकते हैं। जब भी जस्टिस की बात हो तो आप लिख सकते हैं justice delayed is justice denied, ये आपको पता होना चाहिए। चलिए आगे हम बात करते हैं कि इसके अंदर और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। क्या रिफॉर्म की बात की गई है, लार्ज नंबर ऑफ रिफॉर्म की यहाँ पे बात की है। लार्ज नंबर ऑफ एक्सपीरियंस the fine जजेस जो रिटायर हो जाते हैं 62 ईयर्स की एज के अंदर हाई कोर्ट से ही, वो सुप्रीम कोर्ट नहीं पहुंच पाते, रीच ही नहीं कर पाते, है ना। जो बेस्ट टैलेंट है वो रह जाता है। तो अभी क्या आवश्यकता है, क्या रिफॉर्म की आवश्यकता है जो हम करें। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, मैंने आप लोगों के लिए डाल के भी रखे हैं 1 2 3 4 करके, तो आप इसे रीड कर लीजिएगा, है ना। मैं आपको ईजिली वे में क्रक्स समझा देता हूँ। इन्होंने बोला कि out of the box thinking की आवश्यकता है, है ना। जो बिल्कुल tradition मेथड चला आ रहा है कि सर हम क्या कर दीजिए, अपॉइंटमेंट को बढ़ा दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपॉइंट कर दीजिए, उससे नहीं होने वाला। आप क्या कीजिए, कुछ अलग सोचिए, आउट ऑफ द बॉक्स आपने को सोचना है। Extend the out of the box thinking and bring back retired Supreme Court जजेस to hear the admission of the special leave petition. ये कह रहे हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट से जजेस रिटायर हो चुके हैं उन्हें वापस लाइए। अब जो रिटायर हो चुके हैं उन्हें कैसे वापस लाएंगे सर आप? बिल्कुल ला सकते हैं। कैसे ला सकते हैं? स्पेशल लीव पिटिशन के तहत। और कैसे उनका एडमिशन किया जा सकता है और क्या कर सकते हैं, वो क्या कर सकते हैं, ऐसा उनसे आप रिक्वेस्ट कीजिए, उनको आप क्या कीजिए, बहुत ईजिली इन्वायरमेंट दीजिए कि आप अपने घर बैठ के भी ऑनलाइन तरीके से भी आ, केस को डिस्पोज कर सकते हैं, है ना। क्योंकि वो बेस्ट टैलेंट है, उनके पास काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है, तो वो चीज़ कर सकते हैं। वो अपने मन से करना चाहें तो ये चीज़ कर सकते हैं। और बहुत सारे ऐसे जजेस हैं जो करना चाहते हैं।
है ना। Stretching the central bank sitting to examine doubtfully currency note, है ना, fatal 65 when they retire, arbitration when they become the subject of scrutiny of district जजेस। जो भी अब इंपॉर्टेंट हो जाता है ना, कभी-कभी क्या होता है कोई केसेस आता है उसकी पहले प्रॉपर स्टडी की जाती है, फिर ये फिर ये होता है क्या इस केस को एडमिट किया जाए, अ, कोर्ट के अंदर या नहीं किया जाए, उसी में कितना वक्त चला जाता है। अब सोचिए अगर ये छोटी-छोटी चीज़ें भी कौन कर ले, ये छोटी-छोटी चीज़ें जो रिटायर्ड जजेस हैं वो कर लें तो फिर अच्छे ज़्यादा हमारा समय बच जाएगा, है ना। और वो भी ये डिसाइड कर लें कि ये जो केस है वो कहाँ जाएगा, किस बेंच को जाएगा, ये, ये चीज़ भी डिसाइड कर सकते हैं, या कितने आवश्यकता है इसमें यहाँ पे, अ, नंबर ऑफ जजेस की कितनी आवश्यकता है, क्या ये जो है केस जाना चाहिए या नहीं। अगर ये छोटी-छोटी चीज़ों को भी ये डिसाइड कर लेते हैं तो हमारा काफ़ी ज़्यादा समय जो है बच जाएगा। तो ये चीज़ आप अपने आंसर राइटिंग में इंक्लूड कर लीजिएगा, पॉइंट्स के अंदर, अपने नोट्स के अंदर आपको डाल देना है। कल्टीवेट ऑनलाइन जस्टिस, ये वर्ड याद रखिएगा, ये, ये इसी तरीके से सिंपली यूज कर लेना, बस ये तीन वर्ड है, तीनों वर्ड को आंसर राइटिंग में यूज करना है। क्या? Cultivate online justice. The court responded splendidly, splendid, uh, splendidly, deadly to the COVID-19 shutdown, the hastening the online active on, uh, online facilities. क्या कर सकते हैं हम? ऑनलाइन फैसिलिटी को बढ़ा सकते हैं। जो जजेस, अ, सुप्रीम कोर्ट नहीं आ सकते, हाई कोर्ट नहीं आ सकते, वो घर बैठ के ही ये चीज़ कर सकते हैं। Environment to must have been relieved to save the carbon footprint. Carbon footprint को भी हमें क्या करना है, एक तरीके से सेव करना है, ये भी आपको याद रखना है। तो यहाँ से ये भी हमने बच्चे इनेबलिंग दिस एडहॉक जजेस को लेके आ सकते हैं to work online from home with the minimum support staff. Minimum support staff की आवश्यकता हमें है। Excellent harness, uh, harness of the human and the technology resources. It will enable a vast number of cases to be disposed of and disposed of well, not just disposed of, which is what will happen if appoint in pet new judges. तो जैसे कि ऐसा नहीं है कि आप केस को डिस्पोज कर दीजिए कि हाँ आपने हमारा, हमने तो फटाफट खत्म करना तो खत्म कर दीजिए, अच्छी तरीके से डिस्पोज किया जा सकता है एडहॉक जजेस की मदद से, है ना। ये एडहॉक जजेस की मदद से अच्छी तरीके से इन केसेस को डिस्पोज किया जा सकता है और एडहॉक जजेस में मेनली रिटायर्ड जजेस को लेके आया जा सकता है। एक उनके सपोर्टिव एक तरीके से आप, अ, कह लीजिए कि इन्वायरमेंट तैयार कीजिए, है ना, उनको कोई भी प्रॉब्लम ना जाए ऐसा इन्वायरमेंट तैयार कीजिए। ऐसा नहीं है कि जो हमारा बिल्कुल चला आ रहा है कि भैया नंबर ऑफ जजेस बढ़ाइए, नंबर ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाइए, ह्यूमन रिसोर्सेज को बढ़ाइए, उसमें बहुत ज़्यादा पैसा लगने वाला है और अभी फिलहाल हमारे पास इतना पैसा तो है नहीं कि हम ये सारी चीज़ें करें। तो ये एक सॉल्यूशन हो सकता है। लास्टली अगर आप कहेंगे तो एम्प्लॉय मेडिएशन, मीडिएशन जो है बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे रोल प्ले करता है।
कई बार डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन एडीआर की बात मैं आपको आपसे कर चुका हूं कई बार। वैसे मैं अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो इसके ऊपर एक अलग से लेक्चर लेके आऊंगा जहां पे हम एडीआर का प्रॉपर डिस्कशन करेंगे। Those cover a wide range from the personal and the matrimonial to the civil, commercial and the property disputes. Disputes. ऐसे डिस्प्यूट जो कि रेंज करते हैं, जैसे कि पर्सनल कोई डिस्प्यूट है, मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट है, कोई भी सिविल और कमर्शियल और प्रॉपर्टी रिलेटेड डिस्प्यूट है, ये क्या हो सकता है, एडीआर के थ्रू सॉल्व हो सकता है। अल-, अलग से ही एक मेडिशन आ, आ जाएगा, मेडिशन क्या करेगा, कोर्ट में जाए बिना दोनों के बीच में सुनेगा, मुद्दों को सुनेगा। हाँ भैया बताइए आप क्या कर सकते हैं, हाँ बताइए आप क्या कर सकते हैं, अच्छा अच्छा आप क्या कोई, कोई सॉल्यूशन इसका निकल सकता है कोर्ट के बाहर ही, हाँ चलो निकल गया, तो ये मेडि-, मेडिएशन हो गया। तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ों को हम कर सकते हैं। वही सारी चीज़ यहाँ पे बताई गई हैं, अलग-अलग एग्जाम्पल दिया गया है, सिंगापुर का एग्जाम्पल दिया गया है, फिर यहाँ पे बताया गया है कि क्या है ना, that all the necessary guide to horse the pond and, uh, more often than he will drink it from the saver of the nectar settlement amenity. तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आप अपने राइटिंग, uh, आंसर राइटिंग के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। Reform can be succeed when we look at the crushing the backlog of Indian court, mythological figure यहाँ पे इन्होंने बात करी, जो कन्वेंशनल रिफॉर्म है प्रिस्क्राइब किया था, जो अभी मैंने बता बता चुका हूँ कि मोर जजेस मोर कोर्ट्स बनाइए, है ना, बहुत ज़्यादा स्टाफ को एम्प्लॉय कर दीजिए, इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाइए। But we know that we do not have the resources of either money और मैन और वुमेन। हमारे पास ना तो इतने ज़्यादा मनी, मनी है, ना तो हमारे पास इतने ज़्यादा इंसान है, मैन और वुमेन है जो कि कन्वे कर सकें इन ऐसे चीज़ों को। इसलिए हमें जो है उसी को प्रॉपर यूज करने की आवश्यकता है। यह आप कंक्लूजन में डाल सकते हैं, when necessity and possibility coverage spark get ignited to recall Sir Aurobindo Ghosh in his great writing the hour of God, the moment has arrived, but will we lose it become the lamp has not been kept trimmed for the welcome and ears sealed to call. तो ये आप डायरेक्टली कंक्लूजन में यूज कर सकते हैं, है ना, कोटेशन के साथ लास्ट में खत्म कर सकते हैं अपने आंसर को। चलिए, good governance beyond the motherland and apple pie, पहले इसको देखते हैं, फिर क्या करेंगे, एक वेस्टेज चांस इस आर्टिकल को देखेंगे और इसके साथ एक और आर्टिकल है जिसको हम डिस्कस करेंगे एक साथ। गुड गवर्नेंस की बात की गई है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिया गया है। पहले तो गुड गवर्नेंस क्या होता है पहले वो आपको बता दूं। पहले बैड गवर्नेंस की, आपने गुड गवर्नेंस सुना होगा, विंस्टन चर्चिल ने यहाँ पे बैड गवर्नेंस को समझाया है। क्या, so they, they means what, government को कर रहा है। So they go on a strange paradox, decide only to undecided resolve और in irresolute adamant for drift solid fluidity all powerful for impotency, said William Churchill on the governance. तो इतनी टफ डेफिनेशन याद ही नहीं करनी है आपको, है ना। आपको क्या करना है, इजीली डेफिनेशन लिखना है और याद करना है। चर्चिल ने definition of bad governance is applicable even hundred year after the spoke of the, uh, sagaciously.
है ना। तो 100 साल बाद भी चर्चिल, चर्चिल की डेफिनेशन जो है यहाँ पे फिट बैठती है, ऐसा ये राइटर कह रहे हैं। ये एक आईएएस ऑफिसर हैं, ये आपको पता होना चाहिए इनके बारे में, है ना। इन्होंने लिखा है इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर ये इन्हों-, ये क्या कहते हैं, ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें लिख-, लिखते हैं, जैसे आपको डायरेक्टली मेंशन नहीं करना है मोदी गवर्नमेंट वगैरह को, आप लिख सकते हैं first the Modi government thanks to the stellar work economist Bibek Debroy की जो कमेटी आई थी, है ना, इन्होंने इकोनॉमिक रिफॉर्म के ऊपर काफ़ी चीज़ों को बताया है, आपको इनके बारे में पढ़ना है। बिबेक देबरॉय की कमेटी ने क्या-क्या, अ, सजेशन दिए हैं, या आज आपको होमवर्क या आपको क्या करना है, बिबेक देबरॉय कमेटी के सजेशन को जाना है और रीड करना है। रिपेल्ड द एस्टिमेट ऑफ 2000 एक्ट को इन्होंने रिपेल किया, है ना, कुछ बहुत ज़्यादा जो कॉम्प्लेक्स, अ, वो थे और उसको सिंपल बनाने की कोशिश करी यहाँ पे। तो ये एक पहला यहाँ पे सजेशन है गुड गवर्नेंस का। क्या करना है, गुड गवर्नेंस में जो भी कॉम्प्लेक्स लॉ हैं उन कॉम्प्लेक्स लॉ को हटाना है, जो वर्स्ट लॉस हैं उन लॉस को हटाना है, और क्या करना है, सिंपल ऐसे लॉ लेके आना है जो कि हेल्प कर सके आपको और एक नॉर्मल सिटीजन को भी समझने में, है ना। तो ऐसे लॉ हमें बनाने की आवश्यकता है, ठीक है। फिर यहाँ पे एक एग्जांपल दिया गया कि Karnataka is one of the India's fastest growing state with a gross state domestic product is of, of approximately 20.50 lakh crore rupees and 38.34 lakh enterprises, 9.2 lakh provident fund payers, 70.84 lakh workers हैं, है ना, 1.1 करोड़ जो है स्टूडेंट्स हैं स्कूल के अंदर। ये सारी चीज़ें आप यूज कर सकते हैं बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान। तो ये सारी चीज़ें इस आर्टिकल के अंदर दी गई हैं कि किस तरीके से गुड गवर्नेंस को बढ़ाने के लिए क्या किस तरीके से केरला का एग्जांपल दिया कि केरला कैसे फास्ट ग्रोइंग बढ़ रहा है, क्यों बढ़ रहा है, उसका रीजन दिया गया है, है ना। केरला के अंदर क्या क्या चीज़ें, केरला ने रैंक किया 17 the business reform action plan के अंदर। अब ऐसा क्यों हो रहा है कि केरला तेजी से आगे बढ़ रहा है, उसका रीजन यही है कि केरला ने कुछ चीज़ों को इंप्लीमेंट किया है। समझ रहे हो आप बात को, केरला ने कुछ चीज़ों को इंप्लीमेंट किया, गवर्नेंस में इंप्रूव लेके आए। जब भी केरला इस तरीके से चीज़ें, सॉरी केरला की बात कर रहा हूँ मैं बार बार, कर्नाटका ने किया है यहाँ पे, है ना, sorry for the word mistake, Karnataka ये चीज़ कर रहा है। तो कर्नाटका क्या कर रहा है यहाँ पे, जो जैसे उसकी क्रिमिनल एक्टिविटी तेज़ी से घट रहा है, है ना, सेवन सेवेंटी एट कंप्लायंस एनुअली हो रहा है, तो इसकी वजह से गवर्नेंस बढ़ रहा है। गवर्नेंस बढ़ने की वजह से क्या हो रहा है, गवर्नेंस को अच्छा करने, गुड गवर्नेंस की वजह से रिफॉर्म उसकी जो जीडीपी है वो तेज़ी से बढ़ रही है, तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली इकोनॉमी भी उसकी बढ़ रही है। ये चीज़ डायरेक्टली यहाँ पे बता रहा है। Second, For 30 years from 1998, any pecuniary benefit to the private parties without the public interest, regardless whether there was intent to such gain or constructed. बताया कि even honest officer had to face this cruel law.
जो मिसकंडक्ट हुए हैं पब्लिक सर्वेंट के थ्रू, है ना, क्रिमिनल मिसकंडक्ट होते हैं, जो ऑनेस्ट ऑफिसर्स हैं वो भी इसकी चपेट में आ जाते हैं। ऐसे ऐसे करप्शन लॉ हैं, provision of the prevention of corruption act लेने की आवश्यकता है जो कि लेके आए हैं। ये एक बहुत अच्छा पॉइंट है जो आप अपने आंसर राइटिंग में यूज कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट डायरेक्टली लिख लीजिए कि गुड गवर्नेंस को बढ़ाने के लिए जैसे enterprise digi locker compliance portal, ये काफ़ी अच्छे पोर्टल हो जाते हैं। जैसे कि डिजी लॉकर एक, आप जब भी आए good governance digi locker put करना मत पूछिए, क्या है, इंटीग्रल पार्ट ऑफ इंडस्ट्री। उसके अंदर आप लोग, मैं भी यूज करता हूँ डिजी डिजी लॉकर को। क्या होता है, कोई भी आप गवर्नमेंट की वेबसाइट से गवर्नमेंट ऑथराइज जो गवर्नमेंट के साइन हुए, आप अपने डॉक्यूमेंट्स को उसके अंदर लिख सकते हैं। कभी आपको जरूरत पड़े आप ऑनलाइन निकालिए और उसको कहीं भी लगा दीजिए, किसी को भी दिखा सकते हैं, है ना। अपना पासपोर्ट हो गया, अपना ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, आपकी मार्कशीट वगैरह हो गई, सभी चीज़ों को आप यहाँ पे लग सकते हैं डिजी लॉकर के अंदर। कोई भी डॉक्यूमेंट है ना, PAN card, GST number, Aadhaar card, bank account detail, सब चीज़ इसके अंदर रखी जा सकती है प्रोटेक्शन के साथ। कर्नाटका हैज इंप्लीमेंटेड कुटुंब। अब कर्नाटका ने क्या क्या इंप्लीमेंट किया है, इसको बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको जरूर से आपको याद रखना है। कुटुंब क्या है? कुटुंब फैमिली बेनिफिशियरीज डेटाबेस। सेकंड क्या है? फ्रूट्स, ऐसे याद रख लीजिए, farmer registration and unified beneficiaries information. स्वाब स्वामित मितवा, drone based property and land mapping की, सर्वे ऑफ विलेजेस आबादी and mapping with the improvised technology in village area. Grama one, single point assistant central citizen centric activities at panchayat level, panchayat level में ये इंप्लीमेंट किया है। तो इन सब के नाम इंपॉर्टेंट हो जाता है आप लोगों के लिए, जी हाँ, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए इसको याद रखना है। क्लियर हुआ पॉइंट। फोर्थ पॉइंट आप देख लीजिए यहाँ पे, एनी कॉमन पोर्टल, कोई ऐसा कॉमन पोर्टल बनाए, ये ऐसा गवर्नमेंट कॉमन पोर्टल बनाए जिसके तहत जो जैसे कि which business when not to fully extend the compliance burden which spread across the multiple department and agencies के अंदर ये चीज़ बढ़े। ये चीज़ आपको यहाँ पे याद रखनी है। क्लियर हो गया पॉइंट आपको। Create a common portal where all the compliance of particular industry को लिस्ट हो गया, जिससे क्या हो जाए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा ईज ऑफ डूइंग बिजनेस वगैरह सारी चीज़ें ईजिली हो सके। पांचवा पॉइंट, जैसे आरबीआई ने क्या किया था, एक मास्टर सर्कुलर नाम से याद रखना है, तो ये एग्जाम्पल में आपको हमेशा इसको यूज करना है। पांचवा पॉइंट क्या है? पांचवा पॉइंट आप याद रख सकते हैं, use of technology in critical endangering good governance. Some example क्या है, about the government already many are possible. There are startup, जैसे कि कुछ स्टार्टअप है अवंतरी रिफ्रेश which use artificial intelligence के तहत यूज कर रहा है। अब क्या होगा, कि अब पांचवा पॉइंट इसका काफ़ी अच्छा यूज बताया गया है, personalise information, personalise, personalisation in advertisement. जैसे कि सोचिए कोई प्रधानमंत्री, कोई मुख्यमंत्री जो है भाषण दे रहा है और आपको क्या सुनाई दे, आपको सुनाई दे बार बार कि आपका नाम, वो आपको ही डायरेक्ट बोला है भाइयों एवं बहनों। अब आपकी बात भाइयों एवं बहनों ना सुनाई दे, आपको क्या सुनाई दे, आपका खुद का नाम सुनाई दे कि देखो चिंटू बेटा आपको ये चीज़ करनी है, है ना। तो इसको आप यूज कर सकते हैं तो अपने आंसर राइटिंग के अंदर। क्लियर हो गया बात। जैसे कंपनीज के साथ मीटिंग करी, पाँच पाँच सौ सीईओ को एड्रेस करना है तो उन सबका नाम लेके जो है सीएम शिवराज सिंह चौहान जो है यहाँ पे एड्रेस कर रहे हैं, है ना, या फिर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी वहाँ पे एड्रेस कर रहे हैं। तो अब कितना अच्छा इंपैक्ट पड़ेगा, उनको लगेगा यार हाँ कितनी बढ़िया चीज़ है। अब एक्चुअल में वो लोग नाम नहीं लेंगे, लेकिन उनके नाम जो है ऐसा सुनाई देगा उनको खुद को वीडियोस ऑगमेंटेड रियलिटी के थ्रू। क्लियर। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे याद रखना है। क्लियर। तो जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ जो, जो मैंने आपको बता दी है इस, इस पॉइंट्स में से। अब इस आर्टिकल को और ये हमारा देखिए एक तो छोटा सा न्यूज़ है, Kerala top the country terms of citizens with passport. सबसे ज़्यादा जो पासपोर्ट्स हैं वो इंडिया के अंदर कहाँ है, केरला के पास है, ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, आप लिख सकते हैं, पढ़ सकते हैं इसको। वीजा फ्री जो हमारे पास है ट्वेंटी टू कंट्रीज के लिए according to the passport index जो आर्टन कैपिटल इसको निकालता है। अब अगर यहाँ पे डेटा देख पा रहे होंगे तो इंडिया का देखिए 73 स्कोर आया था, वीज़ा फ्री 22 कंट्रीज़ के अंदर मिला हमको, वीज़ा ऑन अराइवल 48 कंट्रीज़ के अंदर मिला, और वीज़ा रिक्वायर्ड कितने कंट्रीज़ को है, 125 कंट्रीज़ को है। तो ये आपको याद रखना है। ये आर्टिकल को decriminalisation of offence under the GST, और ये जो हमने ऊपर एक आर्टिकल देखा अब वेस्टेज चार्ज जीएसटी काउंसिल से रिलेटेड, इस दोनों आर्टिकल को मिलाकर हम डिस्कस करेंगे। लेकिन इसका मैंने क्या किया है, आप लोगों के लिए क्रक्स लेके आया हूँ। ये देखिए, अब इस तरीके से हैंड रिटन नोट्स हैं, डिजिटल नोट्स हैं, है ना। तो पीडीएफ को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, आपको ईजिली चीज़ें समझ में आएंगी। जीएसटी काउंसिल सबसे पहले मैं बता दूं, जीएसटी काउंसिल कहाँ किसके अंदर आता है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। It is come under the article 279 A clause एक वन के अंदर ये आता है, है ना। हेड कौन करता है, यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर इसको हेड करते हैं। यहाँ पे सेक्रेटरीट, इसका ऑफिस क्या है, न्यू दिल्ली के अंदर है। और सेक्रेटरीट ऑफिस के एक्स ऑफिशियल जो सेक्रेटरी होते हैं वो कौन होते हैं, यूनियन रेवेन्यू सेक्रेटरी इसके एक्स ऑफिशियल सेक्रेटरी होते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली जजमेंट के अंदर बोला है it is GST council that is a recommendatory body है, ये रिकमेंडेशन देगी जो कि लोग चाहे तो माने या ना माने। लोग मतलब लोगों से आशा है सेंटर और स्टेट चाहे माने तुम या फिर ना माने, लेकिन जनरली होता है कि जो भी डिसीजन लेती है सेंटर स्टेट इसको मान लेती है। क्यों? क्योंकि जो डिसीजन है वो कैसे लिया जाता है वो उसको समझने की आवश्यकता है। डिसीजन दोनों के द्वारा लिया जाता है, सेंटर स्टेट के द्वारा मिलकर लिया जा सकता है। जीएसटी काउंसिल के अंदर कोई भी डिसीजन तभी लिया जाएगा जब उसके अंदर 50% ऑफ द मेंबर जो है प्रेजेंट हों। जीएसटी काउंसिल के अंदर suggestion need to be three fourth जो है मेजोरिटी से होना चाहिए, जितने भी प्रेजेंट हैं और उसे वोटिंग करें तो थ्री फोर्थ मेजोरिटी से लिया जाता है।
Then central government vote account ऐसा वन थर्ड ऑफ द हिस्सेदारी आती है सेंट्रल गवर्नमेंट की टोटल वोट की, और स्टेट गवर्नमेंट की टोटल वोट की जिम्मेदारी कितनी होती है, मतलब एक तरीके से होता है परसेंटेज वेटेज होता है two by third. State government की हिस्सेदारी भी काफ़ी ज़्यादा होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट की वन थर्ड होती है। फोर्टी एथ मीटिंग रिसेंटली हुई थी, आपको पता है इसके अंदर क्या हुआ, तो कोई भी टैक्स को इंक्रीज नहीं किया गया है, तो ये आपको पता रखना है। टैक्स को डिक्रीज जरूर किया गया है, 18 से 5% कर दिया गया है। कौन सा टैक्स को? बायोफ्यूल के ऊपर और एथेला, एथाइल अल्कोहल जैसे रिफाइनरी के ऊपर जो टैक्स लगाते थे पहले 18% लगता था, अब 18% से डिक्रीज करके कितना कर दिया गया है, 5% कर दिया गया है। ये चीज़ें भी आपको याद रखनी है। इंसेंटिव जो पेड करती थी पहले, अभी भी करती है, वो जो है इसको बोला गया है वो नॉन टैक्सेबल। इसके ऊपर क्वेश्चन उठाया गया कि इसके ऊपर भी टैक्स लगाया जाए। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा ट्रांजेक्शन आप करते हैं ना, जैसे भीम, यूपीआई, फोन पे, गूगल पे, है ना, तो कुछ ना कुछ तो कॉस्ट आती होगी। अब वो जो कॉस्ट आती है कंपनी तो लेती है, लेकिन इसको कौन पे करता है? आप लोग तो पे करते नहीं है, कौन पे करता है? जी हाँ, उसको पे करती है गवर्नमेंट। और गवर्नमेंट ने बोला कि ये क्या है, एक प्रकार की सब्सिडी है। तो जब भी अगर ये की सब्सिडी है तो हम इसके ऊपर टैक्स नहीं लगा सकते, it is a non taxable, ये आपको याद रखना है। फिर एक इंपॉर्टेंट डिसीजन आया कि एसयूवी व्हीकल के ऊपर, आपको पता होना चाहिए एसयूवी व्हीकल के बारे में, स्पोर्ट यूटिलिटी व्हीकल, उसकी डेफिनेशन को क्या किया, प्रॉपर तरीके से क्राइटेरिया को डिफाइन किया। क्यों इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है? क्योंकि एसयूवी व्हीकल के ऊपर आज भी क्या रखता है, टैक्स लगता है। ये पहले भी लगता था, ऐसा नहीं कि ये अभी इंट्रोड्यूस किया है, ये पहले भी ये चीज़ टैक्स लगती थी, लेकिन डिफाइन नहीं था ना कि कौन सा व्हीकल एसयूवी है या कौन सा नहीं है, तो उसको अब डिफाइन कर दिया गया। पहले 28% टैक्स अभी भी लगता है और 22% टैक्स उसके ऊपर लगता है, ये आपको पता होना चाहिए। पॉपुलरली नोन एज एसयूवी, कोई भी व्हीकल जो पॉपुलर है एसयूवी के नाम से, कोई भी जो व्हीकल जिसका इंजन कैपेसिटी 1500 सीसी से ज़्यादा है या फिर उसकी जो लेंथ है एक्सीड कर जाए 4000 मीट एम एम तक और ग्राउंड क्लियरेंस उसको 170 एम एम का और उसके ऊपर का मिले, तो वो एसयूवी कैटेगरी के अंदर आएगी और उसके ऊपर ये टैक्स रेट जो है एप्लीकेबल होंगे। क्लियर हुआ पॉइंट आपको? गुड। चलिए, डीक्रिमिनलाइजेशन इन जीएसटी, जीएसटी को डीक्रिमिनलाइजेशन की कुछ जो क्लॉज थे उसको डीक्रिमिनलाइज कर दिया गया है, वो आपको पता होना चाहिए। Obstruction of preventing any officer in discharge of his duties, अगर आप किसी भी आ, आ, मतलब एक तरीके से ऑफिसर को उसके ड्यूटी करने से रोक रहे हैं जीएसटी काउंसिल के अंदर या जीएसटी के अंदर और एनी डिस्चार्ज को, को रोक रहे हैं, तो वो अब क्रिमिनल एक्टिविटी के अंदर नहीं आएगा। दूसरा, डेलिबरेट टेम्परेरी मटेरियल एविडेंस, अगर आप किसी भी मटेरियल को एविडेंस को टेम्पर करते हैं तो वो भी क्रिमिनल एक्टिविटी के अंदर नहीं आएगा। हाँ, ये सिविल एक्टिविटी के अंदर आ सकता है और इसके ऊपर फाइन लगाया जा सकता है। Failure to supply information, information को अगर सप्लाई करने में अगर आप फेल हो पाते हैं, जीएसटी कंप्लायंस वगैरह होती है, तो भी वो क्रिमिनल एक्टिविटी के अंदर नहीं आएगा। पहले वो क्रिमिनल एक्टिविटी के अंदर आया करता था। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे याद रखनी है। फिर एक गवर्नमेंट ने बोला है, फोकस कर रही है गवर्नमेंट बाइंडिंग द टैक्स बेस को। अभी 14 मिलियन जीएसटी रजिस्टर्ड हैं, ये आपको पता होना चाहिए, है ना।
मैं बात करता हूँ थ्रेशोल्ड लिमिट की यहाँ पे, तो टैक्स अमाउंट तो थ्रेशोल्ड लिमिट था पहले एक करोड़ रुपए था, है ना, इनिशियल प्रोसिक्यूशन जिसके ऊपर फाइन वगैरह लगाया जाएगा, अब वो कितना हो गया, दो करोड़ रुपए कर दिया गया है। मतलब पहले एक करोड़ तक के मामले हुए करते थे, उसके ऊपर थ्रेशोल्ड लिमिट थी, अब वो एक करोड़ मामलों को एक करोड़ से उठा के कितना कर दिया गया है, टू करोड़ रुपीज कर दिया गया है। Other than all involving the fake invoice, जो फेक इनवॉइस बता बनाते हैं उसके अलावा ये आपको याद रखना है। क्लियर हो गया पॉइंट पॉइंट। तो जैसे फेक इनवॉइसेस है ना, तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो फेक इनवॉइस बना के अपना पैसा बचाते हैं और ज़्यादा पैसा लेने की कोशिश करते हैं। क्लियर, तो ये आपको पता होना चाहिए। Next article which we are going to discuss is related deep fake technology. देखिए इस आर्टिकल को मैं क्या करूंगा, अलग से लेक्चर लेके आऊंगा अगर आप लोग कमेंट करेंगे, या फिर मैं क्या करूंगा कल इस आर्टिकल को डिस्कस कर लेंगे अपन, है ना। तो इस आर्टिकल को हम कल डिस्कस करेंगे, इसके मैं और भी एस्पेक्ट लेके आऊंगा, इसके ऊपर पी वाई क्यू आए हैं तो वो भी लेके आऊंगा, अलग से अलग से लेके आऊंगा, बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट हो जाता है, साइंस एंड टेक का ये आर्टिकल है, इसलिए हम इसको डिटेल में डिस्कशन करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आई एन एस मोरमुगांव के बारे में तो आपको पता ही होगा और हमने इसको डिटेल में डिस्कस कर लिया है। आई एन एस मोरमुगांव के बारे में कमीशन किया है, इंडियन नेवी के अंदर ये कमीशन हुआ है, तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। Clear. Net direct tax revenue twenty percent जो है राइज हुआ है ट्वेंटी सिक्स परसेंट से, तो ये छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है। North East region is not a last part of the country but gateway to the trade and ties, Modi ji ने ऐसा कहा है। तो ऐसी कोटेशन सिर्फ हेडिंग ही आप याद रख सकते हैं, नॉर्थ ईस्ट के बारे में लिखने के लिए आए तो आप ये चीज़ लिख सकते हैं। रिसेंटली मोदी जी ने क्या किया है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने क्या बोला है, North East is not last part of countries but gateway for the trade and ties. तो ऐसे स्टेटमेंट्स को यूज कर लेना है आपको, है ना। तो न्यूज़ को ऐसा नहीं कि रटते बैठना है, एक एक पॉइंट निकालना है, यूज करिए और बस आपका आंसर राइटिंग बहुत प्यारी हो जाएगी। India pushes to new biodiversity fund को बनाने की बात कर रही है और इंडिया इसके ऊपर आगे चल रही है, तो जब भी ये निकल के आएगा तो हम इसके बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। आई होप चीज़ें क्लियर हो गई होंगी आपको। हमने बहुत सारी चीज़ें, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें आज डिस्कस करी। कैसा लगा आज का लेक्चर आप आपको कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों, आप लोग के, के लिए शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की लोगों तक इसको, और प्यारा सा खूब सारे प्यारे प्यारे कमेंट कर दीजिए जिससे हमारा भी motivation बना रहे और आप लोगों के लिए इसी तरीके से हम नए नए लेक्चर्स लेके आते रहें। तो चलिए कल आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए thank you, thank you very much for the discussion.